दोस्तों, जब भी हम स्लैब डलवाते हैं तो दूसरे दिन आपने देखा होगा कि स्लैब के ऊपर छोटे छोटे क्रैक्स आते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। हालाँकि क्रैक्स स्लैब पे होते हैं, पर दर्द दिल में होता है। आपको ये लग रहा होगा कि ठेकेदार ने या फिर गैंग ने कुछ गलत तरीके का मटेरियल तो नहीं इस्तेमाल कर लिया। तो ऐसी चीज़ें हमारे दिमाग में आती है। इससे कंक्रीट के स्ट्रेंथ को कुछ इफेक्ट होगा या नहीं, ऐसे ख्याल हमारे दिमाग में आते हैं, जैसे कि मिक्स प्रॉपर हुआ या नहीं, उसके बाद में कंक्रीट की क्वालिटी कैसी है, ये स्लैब ज़्यादा दिन तक चलेगा या नहीं चलेगा, या फिर ये दरारें जो है वो बढ़ने लगेगी। कुछ इस तरह के सवाल हमारे दिमाग में आ जाते हैं दोस्तों। तो सबसे पहली चीज़ मैं आपको पहले ही वीडियो शुरू करने से बता देता हूँ कि छोटे छोटे क्रैक्स जो आते हैं, इससे आपके स्लैब को कोई ज़्यादा हानि नहीं होगी। और ये बहुत कॉमन चीज़ें हैं जो कि अक्सर ही कॉन्क्रीट पे देखी जाती है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम कुछ चीज़ें जानेंगे, जैसे कि पहले ये कंक्रीट को क्रैक क्यों आते हैं, उसके बाद में क्रैक के कौन से types होते हैं, और तो और इसके solution के बारे में भी हम देखेंगे। जैसे कि प्रॉब्लम है तो उसके solution के बारे में तो हमें देखना ही पड़ेगा, इसीलिए हम आखिरी में उसके solutions के बारे में भी देखेंगे। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। इस वीडियो से आपके जो है सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर का स्लैब अच्छा हो रहे तो डेफिनेटली ये वीडियो आपकी जरूर मदद करेगा। और दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोस के लिए इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर देना है, और आपके कोई सवाल हो तो आपको जरूर कमेंट करना है। तो बढ़ते हैं हम हमारे टॉपिक की तरफ, कंक्रीट को क्रैक्स क्यों आते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपने किसी तालाब में जब सूखा पड़ जाता है तो आपने देखा होगा कि उसमें छोटे छोटे दरारें पड़ जाती है। तो सिंपल भाषा में कुछ इसी तरह से होता है, जिसको कि हम आगे जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली चीज ये हो जाती है कि कंक्रीट का सेट होना और उसकी स्ट्रेंथ गेन करना, ये होता है हाइड्रेशन ऑफ सीमेंट की वजह से। और जो सीमेंट का हाइड्रेशन होता है वो फास्ट हो जाता है जब हॉट वेदर होता है, और ये हाइड्रेशन जब स्टार्ट होता है तो ये जो है वो गर्मी रिलीज करता है, यानी कि हीट रिलीज करता है। तो इसकी वजह से जो है क्रैक्स दिखने लगते हैं। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि जनरली जब गर्मी का मौसम होता है तो ऐसे वक्त में जो है क्रैक्स ज्यादा डेवलप होते हैं कंपेयर टू ठंड के माहौल में। तो दोस्तों हम जानेंगे कि क्या क्या टाइप होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि कंक्रीट पे क्रैक क्यों आते हैं। कंक्रीट में जो क्रैक्स आने के बहुत से reasons हैं, जैसे कि श्रिंकेज हुआ, उसके बाद में जैसे कि मैंने आपसे कहा दोस्तों कि उस पानी का कंटेंट जो है वो कम होने लगता है, यानी कि धूप, हवा और तो और जो हाइड्रेशन प्रोसेस है, इन तीनों के वजह से जो है वो वाटर लॉस होने लगता है। और जब भी वाटर लॉस होने लगता है तो ऐसे वक्त में वो जो पीछे छोड़ देता है वो क्रैक के छोटे छोटे वॉइड। तो ऐसे वक्त में होता यह है कि जैसे कि आपने देखा होगा दोस्तों, जब भी कंक्रीट का पूरा साइज होता है तो वो पानी के साथ होता है। जब पानी वहां से कम होने लगता है तो ऑटोमेटिकली जो है वो कंक्रीट जो है वो श्रिंक होने लगता, सिकुड़ने लगता है, और ऐसे वक्त में जो है छोटे छोटे क्रैक्स डेवलप होने लगते हैं दोस्तों। तो इसमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं, ये कॉमनली क्रैक्स आते हैं। वैसे तो जनरली दोस्तों क्रैक्स आने के बहुत से reasons है, जैसे कि श्रिंकेज हुआ, उसके बाद में सेटलमेंट क्रैक हुआ, उसके बाद में प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक हुआ, उसके बाद में एक्सपांशन क्रैक, उसके बाद में ओवरलोडिंग क्रैक्स। तो ये कुछ types होते हैं। तो आप कहेंगे इतने सारे क्रैक्स हमारे घर पे आए, नहीं नहीं, तो कॉमनली तीन types होते हैं। जब भी आप फ्रेश कंक्रीट कास्ट करते हैं तो ऐसे वक्त में जो आपका घर का स्लैब होता है उसके ऊपर कॉमनली तीन क्रैक्स आते हैं। पहला तो होता है प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक, उसके बाद में दूसरा होता है प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक्स, और तीसरा होता है सेटलमेंट, यानी कि सेटलिंग ऑफ कंक्रीट क्रैक्स। तो ये तीन कॉमनली types आ जाते हैं। और नाम से कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं, कुछ ज्यादा मुश्किल चीज नहीं होती है, मैं आपको एकदम सिंपल भाषा में बताता हूँ। पहली चीज जो हो जाती है प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक। अब प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक जैसे मैंने आपसे कहा, जो कोई भी कंक्रीट का सरफेस होता है उस पे से जो है रैपिडली लॉस होने लगता है पानी का, क्योंकि मैंने जैसे आपसे कहा कि हाइड्रेशन प्रोसेस, उसके बाद में गर्मी और तो और हवा, इन तीनों की चीजों की वजह से जो है श्रिंकेज क्रैक्स डेवलप होने लगते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इस कुछ इस तरह की छोटी छोटी दरारें जो होती है उन्हें हम कहते हैं प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक। तो ये कॉमनली आ जाता है दोस्तों। दोस्तों आते हैं हम दूसरे टाइप की तरफ, जो कि है प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक्स। दोस्तों इसमें होता है कि सीमेंट की पतली सी जो स्लरी होती है वो सरफेस पे आ जाती है और सरफेस पे आने के बाद जैसा कि गर्मी और हवा की वजह से उसमें छोटे-छोटे क्रैक्स आने लगते हैं। जैसा कि किसी टूटे हुए कांच या फिर जो कोई भी स्पाइडर का वेब होता है, यानी कि मकड़ी का जो जाला होता है, कुछ इस तरह के एकदम पतले पतले क्रैक्स जिसमें कि आपका बाल जा सकता है सिर्फ, कुछ इस तरह के क्रैक्स आपको स्लैब पे दिखाई देते हैं, जैसे कि आप अगले वीडियो में भी देख रहे हैं। यानी कि उसे हम कहेंगे प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक्स, क्योंकि होता है कि ऊपर की जो पपड़ी है वो जल्दी सूख जाती है, सिर्फ वो जो क्रैक्स होते हैं खाली जो आपकी जो स्लरी होती है उसके ऊपर होती है, ज्यादा गहरे वो क्रैक्स नहीं जाते। कभी-कभी प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक्स में होता है कि वो थोड़े से गहराई तक जाते हैं, पर प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक्स जो होते हैं वो उतने गहराई तक नहीं जाते। वो जो होता है पाँच से छह एम एम तक ही सिर्फ नीचे चले जाते हैं, उससे आगे वो जाते नहीं। तीसरा क्रैक का टाइप ये है दोस्तों सेटलमेंट, यानी कि सेटलिंग कॉन्क्रीट क्रैक्स। अब होता यह है कि कॉन्क्रीट का वेट जो होता है वो बहुत ज्यादा होता है दोस्तों। जब भी वो कंक्रीट का लोड ऊपर से आता है तो नीचे का जो शटरिंग वर्क होता है, यानी कि जो वर्टिकल सपोर्ट होते हैं, उनमें छोटा मोटा डिफ्लेक्शन आता है, यानी कि वो बेंड हो जाते हैं, अपनी जगह से थोड़ा बहुत खिसक जाते हैं। तो ऐसे खिसकने की वजह से जो है वो कंक्रीट जो है वो पूरी स्ट्रेंथ तो गेन नहीं की होती है, और ऐसे सेटलमेंट की वजह से भी उसके ऊपर क्रैक्स आने लगते हैं, जो कि थोड़े से बड़े होते हैं compare to premature drying cracks. तो दोस्तों ये कुछ क्रैक्स हो जाते हैं। आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि अगर आपके घर के क्रैक जो है बहुत ज्यादा बड़े हो गए, जिसमें कि आपकी उंगली ही जाती है, तो ऐसे वक्त में आपको आपके इंजीनियर से सलाह जरूर कर लेनी है दोस्तों। पर अगर छोटे मोटे क्रैक्स है, एकदम नॉमिनल छोटे से क्रैक्स है, तो आपको डरने की कोई आवश्यकता नहीं। बहुत से सिचुएशन में होता है कि जब भी गर्मी का सीजन हो, ज्यादा करके चांसेस होते हैं कि ऐसे सिचुएशन में आपके घर के स्लैब को क्रैक्स आते हैं, तो इसमें डरने की कोई आवश्यकता नहीं, जैसे कि मैंने आपसे पहले भी कहा है। तो दोस्तों ये तीन मेन types हो गए जो कि आपको पता चल गए। अब चलिए इनके solutions के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहला चीज ये हो जाती है दोस्तों, जब भी मैंने जैसे आपको कहा कि जनरली ये प्रॉब्लम जो होता है वो हॉट वेदर में होता है, पर अगर आप चालीस डिग्री के ऊपर जाता है तो हम उसे हॉट वेदर कॉन्क्रीट कहते हैं। फिर भी आप क्या कीजिए, पैंतीस डिग्री सेल्सियस के ऊपर अगर आपके यहाँ पर टेम्परेचर जाता है तो डेफिनेटली आपको जो है छोटी मोटी चीजों का ध्यान जरूर रखना है। जैसे कि पहली चीज तो ये हो जाती है, जिस दिन भी आपका स्लैब होता है तो जब आप जहां पर भी आपका रॉ मटेरियल स्टोर कर रहे हैं, जैसे कि गिट्टी हुआ, उसके बाद में रेती हुआ, तो वो छांव में आने चाहिए। और अगर आपके यहाँ पे ज्यादा भी टेम्परेचर है, आपको जो है वो गिट्टी या फिर रेती के ऊपर हल्के हाथ से पानी मार लेना है। अब इसमें यह नहीं करना है कि आपको टेम्परेचर कम ही करना है इसीलिए जो आपका कंक्रीट मिक्स होगा उसमें बहुत ज़्यादा पानी मिक्स कर दिया, ऐसा नहीं करना है। जो कोई भी मिक्स प्रोपोर्शन है उसी हिसाब से आपको पानी डलवाना है। पर आपको जो है टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए जो गिट्टी और रेती होगी उसको अगर आप छाव में स्टोर करेंगे तो ये आपके लिए अच्छी बात हो जाएगी, और हल्के हाथ से उसके ऊपर पानी मारेंगे तो डेफिनेटली उसका टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। अगला पॉइंट इसमें यह है दोस्तों कि जब भी आप कंक्रीट कास्ट करते हैं तो एक डेढ़ घंटे बाद ऐसे वक्त में आपको क्या करना है, आपको हल्के हाथ से उसके ऊपर पानी मार लेना है। जैसे छोटी छोटी बारिश की बूंदे होती है, कुछ इस तरह से आपको पानी मारना है। ये नहीं कि फुल प्रेशर से ही पानी मार देंगे। अगर आप फुल प्रेशर से पानी मार देंगे तो ऊपर का सरफेस का जो फिनिशिंग वाला कोट है वो पूरी तरह से निकल जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, हल्के हाथ से पानी मार लेना है। जितना पॉसिबल हो सके दो दो घंटे बाद आपको उसके ऊपर हल्के हाथ से पानी मार लेना है, जिससे कि भी आपके क्रैक जो है वो कंट्रोल में आने के लिए आपको मदद मिल सकती है। और तो और अगर आपका कंक्रीट सेट नहीं हुआ है और थोड़ा बहुत गीला है तो आप क्या कर सकते हैं, अपनी टिपनी से जो है उसे फिर से एक बार आपका ऊपर का सरफेस है उसे आप क्लियर कर सकते हैं। याद रखिए, इससे होगा ये कि आपका ऊपर का जो क्रैक्स है वो दिखाई नहीं देगा, पर अगर आपका क्रैक का थोड़ा गहराई में गया तो वो ऐसा ही रहेगा। तो ये एक चीज आ जाती है। अगर आपने ऊपर के सरफेस फिनिश कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि अंदर तक आपका स्लैब क्लियर हो गया। तो दोस्तों अगला पॉइंट इसमें ये आ जाता है कि जब भी आप कंक्रीट कर रहे हैं तो आपको एक चीज ध्यान में रखनी है, आपको हॉट वेदर में कंक्रीट करना अगर आप अवॉइड कर सकते हो तो अवॉइड कीजिए। अगर आप सुबह स्टार्ट करते हैं तो डेफिनेटली जो है दोपहर तक जो है टेम्परेचर राइज होने लगता है। इसके लिए आपको क्या करना है, दोपहर के बाद से अगर आप कंक्रीट स्टार्ट करते हैं तो डेफिनेटली जो टेम्परेचर है वो डाउन होने लगता है। तो ऐसे वक्त में टेम्परेचर भी आपको मदद करेगा। और तो और विंड का भी एक फैक्टर होता है जो कि बहुत से लोग कंसिडर नहीं करते। अगर वहां पर कुछ ड्राई हवा आ रही है तो वो भी ऊपर का जो सरफेस होता है उसका पानी जो है जल्दी सोखने में मदद करती है। तो ये एक प्रॉब्लम आ जाता है। और दूसरे दिन दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आपका जो पॉन्डिंग करने वाले हो, जैसे कि आप वीडियो में देखा है कुछ इस तरह से आप स्टोर करते हो जहां पर पानी, तो ये करने से पहले आपको पहले एक बार फिर से पानी मार लेना है। क्योंकि दोस्तों देखिए, जब कंक्रीट फ्रेश होता है तो उसको पानी की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। दोस्तों देखिए, जब कंक्रीट आप डलवाते हैं तो उसको शुरुआती दिनों में बहुत ज्यादा पानी की आवश्यकता होती है, इसीलिए आप उसको जितना पानी देते रहेंगे उतनी अच्छी बात हो जाएगी। तो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि जब आप पॉन्डिंग करने वाले हो उससे पहले आपको पानी मार लेना है। और तो और जब अगर आपके घर के ऊपर छोटी छोटी दरार है, जैसे कि श्रिंकेज क्रैक है, तो आपको क्या करना है, आपको जो है पतला सीमेंट का पेस्ट कर लेना है एक दो गोनी का, और पतले पेस्ट को जो है आपको पूरे स्लैब के ऊपर अप्लाई कर देना है। इससे होगा ये कि अगर छोटे छोटे क्रैक्स भी है तो उसके अंदर वो सीमेंट चला जाएगा और जो दरारें हैं वो फिल हो जाएंगी। तो इससे जो है आपका लीकेज की समस्या भी नहीं होगी। पर दोस्तों कभी कभी होता यही कि अगर आपने देखा होगा कि अगर आपके घर पे क्रैक्स ज़्यादा है, आपका स्लैब जो है वहां से टपकने लगता है। जब आप पॉन्डिंग करते हैं तो बहुत से जगह पे पानी स्टोर रहता है, पर कुछ ऐसे छोटे छोटे गाले होते हैं जहां से पानी नीचे जो जल्दी सूखते हैं। ऐसे वक्त में होता है कि वो धूप के वजह से नहीं सूखते, बल्कि वो लीकेज की वजह से सूख जाते हैं। तो वहां पर भी आपको अगर थोड़ा बहुत स्लरी वापस से लगा देंगे और ऊपर वाटरप्रूफिंग कर देंगे तो आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से क्रैक्स आते हैं, उसके बाद में क्रैक्स के types कौन से होते हैं, उसके बाद में इस क्रैक के ऊपर कौन कौन से solution आप अप्लाई कर सकते हो। और एक चीज मैं आपसे कहूंगा, जितने दिन तक पॉसिबल हो सके आप उतने दिन तक स्लैब को पानी दीजिए। सात दिन तक जो है आपके पॉन्डिंग में से पानी नहीं निकालना है, क्योंकि होता है दोस्त, कंक्रीट जब अपनी स्ट्रेंथ गेन करता है तो ऐसे वक्त में उसको जितना ज्यादा जल्दी पानी मिले उतना ज्यादा उसके लिए अच्छा होता है। हाँ, बहुत ज्यादा फ्रेश कंक्रीट है और उसके ऊपर पानी मार रहा है ऐसा नहीं करना है आपको, पर आपको जो पॉन्डिंग है उसे आपको जल्दी नहीं खोलना है दोस्तों। कम से कम सात से लेकर दस दिन तक आपको उसके ऊपर पानी रखना है। अब होगा ये कि बहुत से मिस्त्री या फिर ठेकेदार आपको घाई करेंगे कि ऊपर हम ब्रिक वर्क कर लेंगे या फिर कुछ अदर काम कर लेंगे, और ऐसे वक्त में होता यही कि आपको जो है आपके पॉन्डिंग में से पानी निकालना पड़ता है। जितना आप पॉन्डिंग में अच्छे से पानी दे सकते हैं दोस्तों, उतना किसी भी चीज़ में आप नहीं दे सकते। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, अगर आप पॉन्डिंग करते हैं तो ये आपके लिए अच्छी बात हो जाएगी। तो ऐसे कुछ चीज़ें हैं जिनका कि आप अगर ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपको क्रैक्स कंट्रोल करने में जरूर मदद मिलेगी। और आप ये दिमाग में से डाउट निकाल दीजिए कि आपको प्लास्टिक श्रिंकेज क्रैक या फिर प्री मैच्योर ड्राइंग क्रैक, ऐसी क्रैक की वजह से आपके स्लैब के स्ट्रेंथ पे कोई इफेक्ट पड़ेगा दोस्तों। डेफिनेटली थोड़ा बहुत नॉर्मल इफेक्ट पड़ता है, पर वो इतनी ज्यादा गंभीर समस्या नहीं हो जाती। हाँ, समस्या तब गंभीर हो जाती है अगर आपके घर के ऊपर बहुत ज्यादा बड़े क्रैक्स है, तो ऐसे वक्त में आपको जरूर आपके इंजीनियर से कंसल्ट कर लेना है दोस्तों। तो इस वीडियो में दोस्तों हमने देखा कि किस तरह से क्रैक्स आते हैं, उसके बाद में क्रैक्स के types कौन से हैं और क्रैक्स के ऊपर solution क्या है।
अगर आपके कोई इंटरेस्टिंग सवाल है तो डेफिनेटली मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करूंगा। यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख लिया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो क्या कर रहे हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पे आपको कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियो जरूर मिलते रहेंगे। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है दोस्तों तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।